Hello friends and welcome to learn easy. दोस्तों, crack competitive exams in 60 days की श्रृंखला का आज का हमारा DAY 13 का लर्निंग है। इसके पहले हमने DAY 12 की लर्निंग्स को कंप्लीट किया है, 12 दिन की लर्निंग्स को हमने समाप्त किया है। इतिहास को हमने खत्म किया था पुर्तगालियों तक के शासनकाल तक के बारे में जानकारी इकट्ठा करके, और DAY 12 की लर्निंग में भूगोल में हमने चर्चा की थी अफ्रीका महाद्वीप की, और अर्थव्यवस्था में हमने महत्वपूर्ण आयोगों की चर्चा की थी। इस वीडियो में आइए आगे बढ़ते हैं और पुर्तगालियों के बाद जो हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में, इतिहास में सबसे पहले चर्चा करेंगे डच की। अंग्रेजों की चर्चा विस्तृत रूप से हम अगले आने वाली सीरीज में करेंगे, क्योंकि अंग्रेजों का चैप्टर बहुत ही लंबा है, तो उनको हम बाद में विस्तृत रूप से पढ़ेंगे। तो इतिहास में आज हम चर्चा करने वाले हैं डच की, और इसके बाद जो भूगोल होगा उसमें हम उत्तरी अमेरिका की चर्चा करेंगे। अर्थव्यवस्था में और कंप्यूटर में सारी चर्चा हम कल के वीडियोस को आगे बढ़ाएंगे, DAY 12 के लर्निंग्स को आगे बढ़ाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं इतिहास में डच को। शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे अधिक छात्र जो है इस वीडियो का लाभ प्राप्त कर सके, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज है जिसमें हम 60 डेज में पूरे सिलेबस को कंप्लीट करते हैं। कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के मोस्ट ऑफ ऑल सिलेबस को हम इसमें कंप्लीट करते हैं। तो आइए चर्चा करते हैं डच की। डच मुख्य रूप से नीदरलैंड या हॉलैंड के निवासी थे। डच कौन थे? तो डच जो थे वो मुख्य रूप से नीदरलैंड या हॉलैंड के निवासी थे। पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे, fifteen ninety five ninety six में जो कार्नेलियस हाउटमैन, कार्नेलियस हाउटमैन के नेतृत्व में पहला डच अभियान जो दल था वो पूर्वी जगत में पहुंचा। तो पूर्व की तरफ जो पहला दल पहुंचा डचों का, वह कब पहुंचा? तो पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे के बीच में कार्नेलियस हाउटमैन के नेतृत्व में पहला डच अभियान जो दल था वह पूर्वी जगत में पहुंचा। तो ये यहाँ पर जो नाम और ये जो समय है, जो कार्नेलियस हाउटमैन और ये जो समय पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे का, यह महत्वपूर्ण है कि जो हॉलैंड के निवासी थे या नीदरलैंड के निवासी थे, जिनको हम डच कहते हैं, वो पूर्व की तरफ कब पहुंचे? तो पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे में कार्नेलियस हाउटमैन के नेतृत्व में। भारत में डचों ने जो अपनी फैक्ट्रियां स्थापित की उनकी चर्चा हम पहले कर लेते हैं, बाकी डचों के जो शासनकाल था या फिर जो व्यापार विधि थी वो किस प्रकार की थी उसकी चर्चा हम अभी आगे करेंगे। तो भारत में जो फैक्ट्रियां थी तो उनमें 1605 ईस्वी में मसूलीपत्तनम में, जो फैक्ट्री स्थापित की गई 1605 ईस्वी में मसूलीपत्तनम में वादेर हेग के द्वारा। वादेर हेग ने 1605 में मसूलीपत्तनम में डच की फैक्ट्री स्थापित की। 1610 में पुलीकट में। इसे अपना मुख्यालय बनाया डचों ने और यहीं अपने स्वर्ण सिक्के, जिसको पगोड़ा बोलते थे, वो ढाले। और पगोड़ा जो था, वो यहीं पर पुलीकट में ढाला जाता था, जो कि बाद में मुख्यालय हुआ डचों का, जिसकी स्थापना 1610 ईस्वी में की गई थी। 1616 में सूरत में फैक्ट्री की स्थापना हुई। 1641 में विमलीपट्टम में एक फैक्ट्री स्थापित की गई। साथ ही साथ पूरब में जो फैक्ट्रियाँ स्थापित हुई तो उनमें सोलह ईस्वी में पीपली, जो कि उड़ीसा में थी तो यह सर्वप्रथम डच फैक्ट्री थी। सोलह में बंगाल की हुगली के पास चिनसुरा में चिनसुरा में, हुगली के पास चिनसुरा में डचों ने अपनी फैक्ट्री सोलह में स्थापित की। और ये जो सोलह की चिनसुरा फैक्ट्री थी, इसको किलेबंद किया गया था। तो ये महत्वपूर्ण है चिनसुरा फैक्ट्री से रिलेटेड जो फैक्ट है तो किस फैक्ट्री को डचों ने किलेबंद करवाया था? तो किलेबंद जो फैक्ट्री की गई थी वो चिनसुरा की फैक्ट्री थी, जिसकी स्थापना सोलह में हुई थी। और इस फैक्ट्री को गुस्ताव फोर्ट के नाम से जाना जाता है। गुस्ताव फोर्ट जो है, वह डचों के द्वारा स्थापित बंगाल में हुगली के पास चिनसुरा फैक्ट्री थी। बाद में, इसके बाद में कासिम बाज़ार, बालासोर, पटना में फैक्ट्रियाँ स्थापित की गई। दक्षिण की अगर बात करते हैं तो दक्षिण में 1660 में गोलकुंडा में और सोलह में कोचीन में ये दो प्रमुख फैक्ट्रियाँ डचों ने स्थापित की। दक्षिण में महत्वपूर्ण जो है वो 1660 की गोलकुंडा फैक्ट्री और सोलह की कोचीन फैक्ट्री। तो ये फैक्ट्रियाँ थी जो मुख्य रूप से डचों ने स्थापित की। अब बात करते हैं व्यापार की विधि किस किस प्रकार की थी डचों की, कौन सी रणनीतियाँ अपनाते थे डच व्यापार में। तो सभी यूरोपीय कंपनियों की अगर बात करते हैं तो जो डच थे वो अपने साझेदारों को सबसे ज़्यादा लाभांश 18 परसेंट देते थे। मतलब जितने भी यूरोपीय कंपनियाँ थी उनमें सबसे ज़्यादा जो लाभांश देते थे वो डच देते थे और ये लगभग अपने लाभांश का 18 प्रतिशत उनको प्रदान करते थे। डचों की जो सहकारी व्यवस्था थी, सहकारी व्यवस्था जो कि डचों के द्वारा की जाती थी उसको म्यांच कहा जाता था। मंत्यज जो था वह डचों की सरकार, सहकारी व्यवस्था थी। डचों ने मसालों के स्थान पर भारतीय कपड़ों को अधिक महत्व दिया। इसके पहले जब हमने पुर्तगालियों की चर्चा की थी तो वो मसाले और जड़ी बूटियों पर अधिक व्यापार कर रहे थे। उनका व्यापार का जो मुख्य उद्देश्य था वो मसालों पर केंद्रित था और जड़ी बूटियों पर केंद्रित था। लेकिन जो डच हैं, डचों का जो मुख्य केंद्रण था वो केंद्रित था भारतीय कपड़ों पर, ना कि मसालों पर।
और ये जो कपड़े थे ये कोरोमंडल तट, बंगाल, गुजरात, इन जगहों से निर्यात किए जाते थे। मुख्य रूप से कहाँ कहाँ से निर्यात करते थे डच? तो कोरोमंडल तट से, बंगाल और गुजरात से। डच व्यापार के विशेषज्ञ जो है भारत में ओम प्रकाश, उनका मानना है कि प्रारंभ में जो डच है मूल रूप से काली मिर्च और मसालों के व्यापार में ही रुचि रखते थे। बाद में इन्होंने कपड़े व्यापार में अपना जो साम्राज्य था वो स्थापित किया और अपना वर्चस्व बढ़ाया। डचों ने कासिम बाजार में रेशम की चक्री का उपयोग जो उद्योग था उसका शुरुआत की, उसकी उसको स्थापित किया। तो रेशम की चक्री का जो उद्योग था वो डचों ने कहाँ स्थापित किया था? कासिम बाजार में। ये लोग आगरा और मध्य भारत से नील, मध्य भारत से कच्चा रेशम, बिहार और बंगाल से सोरा तथा नमक और गंगा घाटी से अफीम का निर्यात करते थे। अब मुख्य रूप से मुख्य मुख्य स्थानों से क्या क्या चीजें निर्यात करते थे उन पर नजर डालते हैं। तो आगरा और मध्य भारत से नील, मध्य भारत से कच्चा रेशम, बिहार और बंगाल से सोरा और नमक और गंगा घाटी से अफीम का निर्यात करते थे। भारतीय वस्त्रों का जो निर्यात था उनका जो सबसे पहले श्रेय दिया जाता है तो डचों को ही दिया जाता है। मतलब डचों ने सबसे पहले भारतीय वस्त्रों के निर्यात का जो चलन था वो आरंभ किया। सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में अंग्रेजों ने वेडारा के युद्ध में डचों को पराजित कर दिया, जो कि भारत में व्यापार की, डचों के जो व्यापार की अंतिम घड़ी साबित हुई। तो सत्रह सौ उनसठ में वेडारा का जो युद्ध हुआ, ये महत्वपूर्ण है वेडारा का युद्ध, इसमें अंग्रेजों ने डचों को पराजित करके भारत पे अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया और डचों का वर्चस्व पूर्ण रूप से समाप्त कर दिया। अब आगे बात करते हैं आज भूगोल में उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की। कल तक डे ट्वेल्व की लर्निंग पे हमने चर्चा की थी अफ्रीका महाद्वीप की, अब चर्चा करते हैं उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की। तो विश्व के कुल स्थलीय क्षेत्रफल का लगभग सोलह दशमलव पांच प्रतिशत और विश्व की कुल जनसंख्या का लगभग आठ प्रतिशत भाग इस महाद्वीप में निवास करता है। अफ्रीका महाद्वीप में लगभग बीस प्रतिशत कुल विश्व का जो स्थलीय क्षेत्र है उसका बीस प्रतिशत अफ्रीका महाद्वीप है, जबकि जो उत्तरी महाद्वीप है वो कुल स्थलीय क्षेत्रफल का सोलह दशमलव पांच प्रतिशत लगभग है। और अगर हम जनसंख्या में बात करते हैं तो विश्व की कुल जनसंख्या का लगभग आठ प्रतिशत उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में निवास करता है। आगे उत्तरी अमेरिका, जो उत्तरी अमेरिका विश्व का जो तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है और इसका क्षेत्रफल जो है वो, अगर क्षेत्रफल की बात करते हैं तो दो करोड़ चवालीस लाख नब्बे हजार वर्ग किलोमीटर है। दो करोड़ चवालीस लाख नब्बे हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में यह विश्व का तीसरा बड़ा महाद्वीप है जो कि उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है।
उत्तरी अमेरिका की खोज चौदह सौ बानवे ईस्वी में कोलंबस के द्वारा की गई थी। तो कोलंबस के द्वारा इसकी जो खोज की गई थी, किस प्रकार से की गई थी, इसकी चर्चा हमने अपने डे 11 की लर्निंग्स में, मतलब परसों की लर्निंग्स में स्पष्ट रूप से की थी कि कोलंबस के कब निकला और कैसे उसने उत्तरी अमेरिका की खोज की। उत्तरी अमेरिका के आंतरिक भागों में पाई जाने वाली घास भूमि जो है वो प्रेयरी कहलाती है। मतलब जो प्रेयरी है वो किस प्रकार की घास भूमि है? यह उत्तरी अमेरिका के आंतरिक भागों में पाई जाने वाली घास भूमि है। उत्तरी अमेरिका के आंतरिक भागों में प्रेयरी नामक घास भूमि पाई जाती है। उत्तरी अमेरिका में संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण पूर्वी तट पर जो चलने वाली चक्रवात है वो हरिकेन और टार्नेडो कहलाते हैं। तो हरिकेन और टार्नेडो ये दो मुख्य नाम सामने आते हैं। तो ये उत्तरी अमेरिका में संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण पूर्व तट पर चलने वाले चक्रवात हैं, हरिकेन और टार्नेडो। ये जो चक्रवात हैं ये कहाँ चलते हैं? उत्तरी अमेरिका में संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण पूर्वी तट पर। उत्तरी अमेरिका की सुपीरियर झील, उत्तरी अमेरिका की सुपीरियर झील विश्व की सबसे बड़ी ताजी पानी की झील है। विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? तो यह उत्तरी अमेरिका की सुपीरियर झील है। उत्तरी अमेरिका का Wood Buffalo National Park, Wood Buffalo National Park विश्व का सबसे बड़ा पार्क है। तो विश्व का सबसे बड़ा पार्क कौन सा है? वुड बफेलो नेशनल पार्क, जो कि उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में क्षेत्रफल की दृष्टि से कनाडा सबसे बड़ा एवं सेंट पियरे सबसे छोटा देश है। तो सबसे बड़ा देश कौन सा है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में? वो कनाडा है, और सेंट पियरे सबसे छोटा देश है क्षेत्रफल की दृष्टि से। मिसौरी नदी उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है। तो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? मिसौरी नदी है। विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी हडसन की खाड़ी, विश्व की जो सबसे बड़ी खाड़ी है जिसको हडसन की खाड़ी के नाम से जानते हैं, वो कनाडा के पूर्वी तट पर स्थित है। तो हडसन की खाड़ी कहाँ स्थित है? कनाडा के पूर्वी तट पर, जो कि उत्तरी अमेरिका में, और यह विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी है। संयुक्त राज्य अमेरिका का कैलिफोर्निया का लॉस एंजल्स नगर, जो लॉस एंजल्स नगर है कैलिफोर्निया का, जो कि स्थित है संयुक्त राज्य अमेरिका में, यह विश्वविख्यात फिल्म उद्योग का प्रमुख केंद्र है, जो हॉलीवुड का प्रमुख केंद्र है। उत्तरी अमेरिका में रेड इंडियंस एंड निग्रो यह दो प्रमुख प्रजातियां निवास करती हैं। जनजातियों की अगर बात करते हैं तो रेड इंडियंस और निग्रो, निग्रो और रेड इंडियंस ये दो प्रमुख जनजातियां उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में निवास करती हैं।
आगे बात करते हैं पनामा नहर की। तो पनामा नहर को दो बंदरगाह, कोलन और पनामा, इसके दो प्रमुख बंदरगाह हैं। कौन कौन से? पनामा नहर के दो बंदरगाह कौन कौन से हैं? कोलन और पनामा। आगे बात करते हैं विश्व की प्रमुख मक्का मंडी। मक्का जो कि मोटा अनाज है, तो विश्व की प्रमुख मक्का मंडी संयुक्त राज्य अमेरिका के सेंट लुइस नगर में है। सेंट लुइस नगर में विश्व की, पूरे संपूर्ण विश्व की यहाँ पर बात कर रहे हैं तो सबसे प्रमुख मक्का मंडी है। आगे बात करते हैं उत्तरी अमेरिका का कनाडा विश्व में सबसे अधिक अखबारी कागज उत्पादित करने वाला देश है। कनाडा जो है वह सबसे ज्यादा अखबारी कागज विश्व में उत्पादित करता है। कनाडियन शील्ड, कनाडियन शील्ड संसार में खनिज का सबसे बड़ा भंडार है। उत्तरी अमेरिका में ही कनाडियन जो शील्ड है वह संसार में खनिजों का सबसे बड़ा भंडार है। आगे बात करते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका प्राकृतिक गैस का सबसे बड़ा उत्पादक है। संयुक्त राज्य अमेरिका प्राकृतिक गैसों का सबसे बड़ा उत्पादक है। पनामा नहर की जैसे कि अभी चर्चा की, दो बंदरगाह कोलन और पनामा, तो पनामा नहर उत्तरी अमेरिका तथा दक्षिणी अमेरिका को जोड़ती है। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप और दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप पनामा नहर के द्वारा जुड़ते हैं। आगे बात करते हैं उत्तरी अमेरिका का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट मैकिनले है और जिसकी ऊंचाई जो है छह हजार एक सौ चौरानवे मीटर है और यह अलास्का में है। उत्तरी अमेरिका का मैक्सिको विश्व का सबसे अधिक चांदी उत्खनित करने वाला देश है। सबसे ज्यादा चांदी का जो उत्खनन होता है वह उत्तरी अमेरिका के मैक्सिको में किया जाता है। मैक्सिको विश्व का सबसे ज्यादा चांदी उत्खनित करने वाला देश है। संयुक्त राज्य अमेरिका का एस्ट्रोंडो गुंबद जो है विश्व का सबसे बड़ा गुंबद है। स्ट्रेंडो जो गुंबद है वह विश्व का सबसे बड़ा गुंबद है। संयुक्त राज्य अमेरिका के पश्चिमी भाग में नमकीन पानी की झील ग्रेट साल्ट लेक स्थित है। जो संयुक्त राज्य अमेरिका उसके पश्चिमी भाग में ग्रेट साल्ट लेक स्थित है। तो ग्रेट साल्ट लेक कहाँ स्थित है? यह उत्तरी अमेरिका में, संयुक्त राज्य अमेरिका के पश्चिमी भाग में स्थित है। आगे बात करते हैं नियाग्रा प्रपात ईरी तथा ओंटेरियो झील, जो जो नियाग्रा फॉल है, नियाग्रा फॉल वह ईरी तथा ओंटेरियो झील के मध्य में स्थित है, जो कि कनाडा तथा यूएसए की सीमा पर स्थापित है। तो जो नियाग्रा फॉल है, जिसको हम नियाग्रा फॉल के नाम से जानते हैं, वह ईरी तथा ओंटेरियो झील के मध्य में स्थित है। और सीमाओं की अगर बात करते हैं तो ये कनाडा और यूएसए की सीमाओं पर स्थित है।
आगे उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट पर, उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट पर लैब्राडोर की जो ठंडी जलधारा है तथा गल्फ स्ट्रीम की जलधारा बहती है। गल्फ स्ट्रीम की जो जलधारा है वो की जैसा कि हम जानते हैं गर्म जलधारा है, और जो लेब्राडोर की जलधारा है ठंडी, वह उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट पर बहती है। आगे संसार का सबसे बड़ा बंदरगाह न्यूयॉर्क में है। संसार का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? न्यूयॉर्क है। संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय उद्यान येलो स्टोन पार्क है। येलो स्टोन पार्क संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे जो संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय उद्यान है। आगे बात करते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका की लोहे की प्रसिद्ध खान, जो प्रसिद्ध खाने उनमें मेसबी खान, ब्लैक हिल, ब्लू हिल तथा ग्रीन हिल, ये जो पहाड़ियां हैं ये सब संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित हैं। जनसंख्या की दृष्टि से उत्तरी अमेरिका का सबसे बड़ा नगर मैक्सिको सिटी है। क्षेत्रफल की दृष्टि से कनाडा है और जनसंख्या की दृष्टि से मैक्सिको सिटी है। संयुक्त राज्य अमेरिका की प्रसिद्ध सोने की खान होम स्टेक खान है, जो जैसे कि लोहे की प्रसिद्ध खान मेसबी खान है और जो सोने की प्रसिद्ध खान है वो होम स्टेक खान है। ब्लैक हिल, ब्लू हिल तथा ग्रीन हिल जो नामक पहाड़ियां हैं संयुक्त राज्य अमेरिका में ही पाई जाती हैं। ये मुख्य पहाड़ियां हैं। संसार की सबसे बड़ी सोने की खान कौन सी है? तो ओंटारियो, कनाडा में संसार की सबसे बड़ी सोने की खान पाई जाती है। कल विश्व भूगोल में इसके आगे चर्चा करेंगे हम उत्तरी महाद्वीप के, उत्तरी अमेरिका के महाद्वीप के आगे। अब बात करते हैं अर्थव्यवस्था की। अब बात करते हैं केंद्र सरकार की आय का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? तो निगम कर है। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में डे ट्वेल्व की लर्निंग में करों के बारे में चर्चा की थी, कौन कौन से कर प्रत्यक्ष कर होते हैं, कौन कौन से अप्रत्यक्ष कर होते हैं, उसी में हम आगे बढ़ते हैं। शुरुआत करते हैं केंद्र सरकार की आय का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? निगम कर है, जो कि एक प्रत्यक्ष कर है। आगे राज्य सरकार को सबसे अधिक आय वैट से प्राप्त होती है, वैल्यू एडेड टैक्सेस से प्राप्त होती है, और पहले बिक्री कर से सबसे अधिक आय प्राप्त होती थी। जब वैट नहीं लागू हुआ था उसके पहले सबसे ज्यादा जो आय मिलती थी वह जो बिक्री कर है उससे मिलती थी। इसके बाद सबसे ज्यादा आय हमको वैट से प्राप्त होने लगी राज्य सरकार में। कर ढांचे में सुधार के लिए चेलैया समिति का गठन अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था। तो चेलैया समिति किससे संबंधित है? चेलैया समिति कर ढांचे के सुधार से संबंधित है, कर ढांचे से संबंधित है, जिसका गठन अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। आगे पहली बार सेवा कर, जो सर्विस टैक्स होता है, चेलैया समिति की सिफारिश पर 1994-95 में लगाया गया था। सेवा कर कब लगा और किसकी सिफारिश पर लगा? तो चेलैया कर की सिफारिश पर 1994-95 में सबसे पहले सर्विस टैक्स लगाया गया। सर्विस टैक्स आयकर विभाग के द्वारा वसूल किया जाता है। आयकर विभाग income tax department service tax को वसूल करता है।
आगे बात करते हैं, जब वस्तुओं का मूल्य बढ़ता है और मुद्रा का मूल्य गिरता है तो ऐसी स्थिति को मुद्रास्फीति कहा जाता है। इसकी विस्तृत चर्चा हम अपने इकोनॉमी के पार्ट में बहुत ही जल्द करेंगे। तो मुद्रास्फीति को हम और डिटेल में समझेंगे। जब यहाँ पर अगर हम एक शब्द में एक लाइन में बात करते हैं तो जब वस्तुओं का मूल्य बढ़ता है और मुद्रा का मूल्य गिरता है तो ऐसी स्थिति को क्या कहते हैं? मुद्रास्फीति कहते हैं। भारत में मुद्रास्फीति की माप थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा की जाती है। थोक मूल्य सूचकांक क्या है और इससे किस प्रकार से माप करते हैं, क्या क्या उसमें पैरामीटर्स होते हैं, उन सब की चर्चा हम बहुत ही जल्द आपको वीडियो प्रोवाइड करेंगे। अर्थव्यवस्था नेक्स्ट पार्ट में उसमें करेंगे। प्लास्टिक मनी क्रेडिट कार्ड को कहा जाता है। क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और हमारे जितने भी एटीएम कार्ड हैं उन सबको प्लास्टिक मनी के नाम से जाना जाता है। अब बात करते हैं प्रमुख क्रांतियों की। कौन कौन सी क्रांतियाँ देश की अर्थव्यवस्था पर मुख्य प्रभाव डालने वाली रही? तो भूरी क्रांति, जिसका संबंध उर्वरक उत्पादन से है। भूरी क्रांति किससे संबंधित है? उर्वरक उत्पादन से। आगे बादामी क्रांति किससे संबंधित है? तो बादामी क्रांति मसाला उत्पादन से संबंधित है। बादामी क्रांति का संबंध मसाला उत्पादन से है। जो ब्राउन क्रांति थी वह गैर परंपरागत ऊर्जा से संबंधित है। ब्राउन क्रांति गैर परंपरागत ऊर्जा से संबंधित है। गोल क्रांति आलू उत्पादन से संबंधित है। गोल क्रांति किससे संबंधित है? तो गोल क्रांति संबंधित है आलू उत्पादन से। आगे बात करते हैं, भारत में विदेशी मुद्रा का सबसे अधिक व्यय पेट्रोलियम उत्पाद के आयात पर होता है। सबसे ज़्यादा जो विदेशी मुद्रा का व्यय होता है वो पेट्रोलियम उत्पाद के आयात पर किया जाता है भारत सरकार के द्वारा। और भारत को सबसे अधिक जो विदेशी मुद्रा रत्न और आभूषण से प्राप्त होती है, जो रत्न और आभूषण है उनके द्वारा इंडिया सबसे ज़्यादा विदेशी मुद्रा फॉरेन करेंसी प्राप्त करता है। निर्यातकों एवं आयातकों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए आयात निर्यात बैंक की स्थापना की गई है। जो एग्जिम बैंक से एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक जो है, ये आयातकों और निर्यातकों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए स्थापित की गई बैंक है। और इस बैंक की जो स्थापना हुई थी वह 1 जनवरी उन्नीस सौ बयासी ईस्वी को की गई थी। आगे बात करते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को की गई थी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो राष्ट्रीयकरण हुआ वो 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया।
आगे बात करते हैं भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हिल्टन आयोग की सिफारिश पर की गई थी। किस आयोग की सिफारिश पर भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई की स्थापना हुई? तो यह हिल्टन आयोग की सिफारिश पर की गई। देश का सबसे बड़ा सार्वजनिक व्यापारिक बैंक भारतीय स्टेट बैंक है, जिसकी स्थापना 1 जुलाई 1955 को की गई थी। पहले जो इंपीरियल बैंक था वो जब मर्ज हुआ, उसका नाम जब राष्ट्रीयकरण किया गया तो यह नामकरण इसको मिला भारतीय स्टेट बैंक का, जो कि 1 जुलाई 1955 को मिला। सबसे पहले 14 बड़े व्यापारिक बैंकों का जो राष्ट्रीयकरण हुआ वो 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को किया गया था। दूसरी बार छह अन्य व्यापारिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ, जो कि 15 अप्रैल 1980 को किया गया। और भारत में बैंकों का राष्ट्रीयकरण की जो संस्तुति है वो हजारी समिति ने प्रस्तुत की थी। हजारी समिति किससे संबंधित है या फिर हजारी समिति ने क्या सिफारिश की? तो हजारी समिति ने भारत में बैंकों के राष्ट्रीयकरण की संस्तुति का प्रस्तुतिकरण किया। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक मतलब नाबार्ड, जिसकी स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को की गई थी। अब बात करते हैं कंप्यूटर की। दोस्तों कंप्यूटर पर कल हमने जहां पर चर्चा की थी, जहां पर हमने समाप्त किया था, उसके आगे बढ़ेंगे कंप्यूटर के बेसिक्स में। अब आगे जानते हैं हम विंडो को मिनिमाइज करने का अर्थ क्या होता है। तो विंडो को मिनिमाइज करने का अर्थ संपूर्ण स्क्रीन पर फिट जो फिट होने तक बढ़ाना है, मतलब कम करना है। तो जो सॉरी यहाँ पर मैं उल्टा बोल रहा हूँ, विंडो को जो मिनिमाइज करना है वो जो संपूर्ण स्क्रीन पर जो फिट होता है उसको जो हमारा टास्क बार है वहां पर लाके छोड़ना है, वो मिनिमाइज होता है। और जो मिनिमम मिनिमाइज फोल्डर में जो विंडो पड़ी है उसको मैक्सिमाइज करने का अर्थ है उसको संपूर्ण स्क्रीन में फिट करना। मैन क्या है? तो मैन का प्रयोग क्यों करते हैं? तो मैन एक प्रकार का जो नेटवर्क है जो कि एक सीमित क्षेत्र में, एक बड़े क्षेत्र में लेकिन सीमित स्तर तक फैला होता है। लैन जो कि लोकल एरिया नेटवर्क होता है। आगे बात करते हैं स्टोरेज की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो स्टोरेज की सबसे छोटी इकाई बिट होती है। एक निबल में चार बिट्स होते हैं, एक निबल जो है वो चार बिट से मिलकर बनता है और एक बाइट आठ बिट से मिलकर बनती है। बेसिक क्या है? तो बेसिक जो कंप्यूटर की भाषा है, तो बेसिक का जो फुल फॉर्म है वो है beginners all purpose symbolic instruction code. तो बेसिक का full form beginner all purpose symbolic instruction code होता है।
इंटरनेट पर एक सर्वर को सूचना प्राप्त करने की कंप्यूटर प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो यह डाउनलोडिंग कहलाता है। किसी कंप्यूटर में बूटिंग होने के लिए एक ऑपरेटिंग सिस्टम होना अनिवार्य होता है। किसी कंप्यूटर में बूटिंग के लिए क्या आवश्यक है? तो बूटिंग के लिए एक ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए। डॉस का पूरा नाम क्या है? तो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम डॉस का पूरा नाम है। फोर्ट्रान एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। फोर्ट्रान क्या है? यह एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। यह साइंटिफिक एप्लीकेशन के लिए प्रयुक्त की जाती है। ऑपरेटिंग सिस्टम एक मुख्य सॉफ्टवेयर है। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो है यह मुख्य सॉफ्टवेयर है जो कि कंप्यूटर उपयोगकर्ता और कंप्यूटर हार्डवेयर के मध्य जो एक माध्यम होता है उसके रूप में कार्य करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? मान लीजिए आप विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करते हैं या फिर डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करते हैं, तो आप जो यूज कर रहे हैं और जो लैपटॉप या कंप्यूटर या फिर आप जो भी डिवाइसेस यूज कर रहे हैं उसमें जो कमांड आप देना चाहते हैं वो कमांड वहां तक पहुंचता है, तो उसके लिए जो मीडियम है वह हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है। एम एस एक्सेल की तालिका में पंक्तियों को रिकॉर्ड के नाम से भी जाना जाता है। एक्सेल में जो तालिकाओं में पंक्तियां होती हैं उनको रिकॉर्ड के नाम से भी जानते हैं। R D B M S, R D B M S क्या है? तो जो आर डी बी एम एस है वो रिलेशनल डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है। Relational database management system R D B M S के नाम से जाना जाता है। जैसा कि सभी जानते हैं input devices and output devices, तो mouse, light pen, joystick, stylus, ये सब एक जो है इनपुट डिवाइसेस हैं, जबकि जो हमारा प्रिंटर है या फिर हमारा जो मॉनिटर है ये सब आउटपुट डिवाइसेस हैं। एम एस डॉस का विकास माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने किया है। एम एस डॉस का विकास किसने किया है? तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने किया है। हाइपरलिंक क्या होता है? तो हाइपरलिंक एक टेक्स्ट होता है जिस पर क्लिक करके आप नए डॉक्यूमेंट्स या पेज पर जा सकते हैं। सबसे अच्छा उदाहरण यह होता है कि मान लीजिए आप ये वीडियो देख रहे हैं और इस वीडियो के राइट साइड के सबसे नीचे आप कॉर्नर पे एक learn easy का सिंबल देख रहे हैं, वो एक हाइपरलिंक है। अगर आप उस पर क्लिक करेंगे, अभी की अगर मैं बात करता हूँ तो उस पर क्लिक करके आप सीधा चैनल के सब्सक्रिप्शन पेज पर पहुंचेंगे और जहां पर आप चैनल का मेन पेज खुलेगा। तो ये एक हाइपरलिंक है। तो ये एक टेक्स्ट होता है जहां पर आप क्लिक करके एक नए डॉक्यूमेंट या पेज पर जा सकते हैं। अब स्टोरेज की बात करते हैं तो वन जी बी में एक हज़ार चौबीस एम बी होते हैं, एक हज़ार चौबीस एम बी होते हैं और एक एम बी में एक हज़ार चौबीस के बी होते हैं। इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी चिप पर सिलिकॉन की परत होती है। आईसी पर किसकी परत होती है? तो आईसी पर मतलब इंटीग्रेटेड सर्किट चिप पर सिलिकॉन की परत होती है। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का आविष्कार जे एस किल्बी ने किया था।
आगे बात करते हैं, लेजर प्रिंटर सबसे तेज गति का प्रिंटर होता है। सबसे तेज गति का प्रिंटर क्या है? तो लेजर प्रिंटर सबसे तेज गति का प्रिंटर है। दो दिसंबर, सेकेंड ऑफ़ दिसंबर जो है वो कंप्यूटर साक्षरता दिवस के रूप में मनाया जाता है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। डे फोर्टीन की लर्निंग में बहुत ही जल्द हम आपको इसके आगे के सारे वीडियोस प्रोवाइड करेंगे, इसके आगे के मटेरियल्स आप तक पहुंचाएँगे। इस वीडियो को अगर आपको पसंद आता है तो ज़रूर लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। साथ ही साथ रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए आपको चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है। फ्री की पीडीएफ्स के लिए आप अपने अगर मेल आपने कमेंट किया है देन ओके, अगर आपने नहीं किया तो करें। हम एक साथ ही बहुत ही जल्द सबको जो पीडीएफ्स हैं वो प्रोवाइड करेंगे। जैसे जी पीडीएफ्स की मात्रा थोड़ी और ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि अगर दो दो एक एक पीडीएफ हम डेली भेजेंगे तो इसमें आपको भी प्रॉब्लम होगी और हमारा भी टाइम किल होगा, जिसका यूज़ हम नेक्स्ट वीडियो बनाने में कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, फेसबुक की लिंक आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, अगर आपने अभी तक फेसबुक हमसे ज्वाइन नहीं किया तो वहाँ से जाकर जुड़ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अपने सुझाव में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बहुत ही जल्द हम आपको डे 13 और डे सॉरी डे 13 के बाद डे 14 का वीडियो प्रोवाइड करेंगे। Thanks for watching, thank you.